मैं doctor Karamveer singh, associate professor political science, BSR government arts college Alwar. प्यारे बच्चों, आज हम बीए प्रथम वर्ष का जो पेपर फर्स्ट है, राजनीति विज्ञान के मूल आधार, फाउंडेशंस ऑफ POLITICAL SCIENCE, इसमें जो टॉपिक लोकतांत्रिक समाजवाद है, उस लोकतांत्रिक समाजवाद का जो प्रतिनिधि विचारक Harold Joseph Laski है, उसके विचारों के बारे में आपसे चर्चा करेंगे। तो प्यारे बच्चों, 19वीं सदी से और आधुनिक काल तक लोकतांत्रिक समाजवाद की जो संपूर्ण विचारधारा है उसका धीरे-धीरे विकास हुआ, या यूँ कह सकते हैं कि क्रम से विकास हुआ। और इसके विकास में अनेक विचारों, विचारकों का योगदान रहा। उनमें से एक महत्वपूर्ण है Harold Joseph Laski, अठारह सौ तिरानवे से 1950 का काल जो इनका रहा। इसकी विशेषता ये कही जा सकती है कि उसने साम्यवाद के, कि जब साम्यवाद अपने चरम पर था तो उस काल में भी लास्की ने लोकतांत्रिक समाजवाद के पक्ष को एक तरीके से नए उत्साह व तर्कों के साथ प्रस्तुत किया था और इस प्रक्रिया में लोकतांत्रिक समाजवाद को नए आयाम दिए थे। लास्की ने इंग्लैंड के जो लेबर पार्टी है, अर्थात श्रमिक दल है, श्रमिक दल के सिद्धांत शास्त्री के रूप में भी लोकतांत्रिक समाजवाद की नीतियों व उसके कार्यक्रम को लागू करने में पर्याप्त रुचि ली थी। और जिस रूप में लोकतांत्रिक समाजवाद की विचारधारा आज मान्य है, उसका एक बड़ा श्रेय जो कहा जाए वो लास्की को ही जाता है। तो लास्की के संपूर्ण चिंतन का पूर्ण और अंतिम जो विकास है वो लोकतांत्रिक समाजवादी विचारधारा में दिखाई पड़ता है।
वह अपने राजनीतिक चिंतन के प्रारंभिक काल में बहुलवाद, उदारवाद और फेबियन समाजवाद से प्रभावित था और अपने चिंतन के मध्यकाल में मार्क्स काल से भी या मार्क्सवाद से भी प्रभावित दिखाई दिया। किंतु उसके संपूर्ण राजनीतिक चिंतन का जो चरम काल है, वो लोकतांत्रिक समाजवाद के रूप में ही प्रकट हुआ। लास्की की लोकतांत्रिक समाजवादी विचारधारा के निर्माण में उसके पूर्ववर्ती चिंतन का पर्याप्त मिश्रण भी दिखाई देता है। यदि उसने उदारवाद से व्यक्ति की स्वतंत्रता का, बहुलवाद से विकेंद्रीकरण समाज संगठन का और फेबियन समाजवाद से लोकतांत्रिक विकासवाद का विचार लिया तो मार्क्सवाद से सामाजिक व्यवस्था के आर्थिक विश्लेषण, समाजवादी समाज के लक्ष्यों एवं व्यक्ति की आर्थिक समानता का विचार भी ग्रहण किया। तो लास्की के इन विचारों से कहा जा सकता है कि लास्की के लोकतांत्रिक समाजवाद की प्रमुख विशेषताएँ काफ़ी हैं, जिनमें से मुख्य ये है कि पूंजीवादी समाज व्यवस्था का विरोध। लोकतांत्रिक समाजवाद की प्रमुख विशेषताओं में से महत्वपूर्ण है पूंजीवादी समाज व्यवस्था का विरोध। तो एक लोकतांत्रिक समाजवादी के रूप में लास्की ने पूंजीवादी समाज एवं अर्थव्यवस्था का विरोध किया और उसने पूंजीवाद में जो आधारभूत दोष हैं उनके बारे में बताया। जैसे मैं आपको बताऊँ कि समाज की आवश्यकताओं की उपेक्षा। प्यारे बच्चों, जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है, उस अर्थव्यवस्था में समाज की आधारभूत आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए उत्पादन नहीं किया जाता है और उत्पादन का जो उद्देश्य है वो धनिक वर्ग की विलासितापूर्ण मांगों की पूर्ति करता है या उससे उसकी पूर्ति होती है। तो लास्की के अनुसार या लास्की ने बताया कि जब आवश्यकता मकानों की होती है, जो सिनेमा घर बनाए जाते हैं अथवा धन का व्यय युद्ध पोतों के निर्माण पर कर दिया जाता है।
तो लास्की कहता है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में धनु, धनिकों के लिए आलीशान होटलों का निर्माण होता है, जहाँ धनी लोग एक वक्त के भोजन पर हजारों रुपए खर्च देते हैं, वहीं या यूँ कह सकता हूँ किंतु निर्धनों के लिए दो वक्त का साधारण भोजन भी उपलब्ध नहीं होता है। तो इस अर्थव्यवस्था में धनिकों के लिए अत्यधिक महँगी पोशाकें उत्पादित की जाती हैं, किंतु निर्धनों को शरीर ढकने के लिए साधारण कपड़े भी प्राप्त नहीं होते हैं। इस प्रकार पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में उत्पादन का उद्देश्य जो है वो दोषपूर्ण है और उत्पादन का वितरण जो किया जाता है वो भी दोषपूर्ण है, इसलिए ये गलत है। दूसरी जो बात उन्होंने बताई कि अत्यधिक लाभ कमाने की प्रवृत्ति, कि जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है उस अर्थव्यवस्था का एक अति गंभीर दोष उसकी अत्यधिक लाभ कमाने की प्रवृत्ति है। पूंजीपति वर्ग एकमात्र उद्देश्य उसकी पूंजी में लगातार वृद्धि करना होता है। ठीक है ना कि जो पूंजीवादी वर्ग है उसका एकमात्र जो उद्देश्य होता है वो अपनी पूंजी में वृद्धि करना होता है या अपनी पूंजी को बढ़ाना उनका लक्ष्य होता है। और इसलिए वे केवल उन वस्तुओं का उत्पादन करते हैं जिनकी मांग बाजार में अधिक होती है और वे अपने लाभ की वृद्धि के लिए श्रमिकों एवं उपभोक्ताओं से छल कपट एवं धोखाधड़ी भी करने का प्रयास करते हैं, या यूँ कहा जाए कि छल कपट और धोखाधड़ी करने में भी नहीं चूकते हैं। तो यहाँ लास्की ने बताया कि पूंजीवाद की जो आलोचना के लिए मार्क्स के मूल्य के श्रम सिद्धांत को तथा इस पर आधारित अतिरिक्त मूल्य के सिद्धांत को स्वीकार नहीं किया। एक लोकतांत्रिक समाजवादी के रूप में लास्की मानता है कि मूल्य का उत्पादन केवल श्रमिक नहीं करता, अपितु मूल्य के उत्पादन में संपूर्ण समाज का सहयोग होता है। अतः पूंजीवाद में दोष केवल श्रमिक वर्ग की दृष्टि से नहीं, अपितु संपूर्ण समाज की दृष्टि से है। पूंजीवाद संपूर्ण समाज के प्रति अमानवीय है। तो लास्की पूंजीवाद को समानता, स्वतंत्रता, न्याय और नैतिकता के विरुद्ध मानता है। और जो लोकतांत्रिक समाज की दूसरी विशेषता है उसमें यह है कि समाजवादी समाज की स्थापना पर बल। कि लास्की नामक जो विचारक हैं उनका मानना है कि पूंजीवाद के दोषों में या दोषों के कारण उसका अंत सुनिश्चित है और उसके स्थान पर लोकतांत्रिक समाजवादी व्यवस्था की स्थापना की जानी चाहिए, जो पूंजीवाद एवं साम्यवाद की तुलना में एक श्रेष्ठ व्यवस्था है।
नेक्स्ट विशेषता, व्यक्ति की स्वतंत्रता में वृद्धि। लास्की ने इतिहास की व्याख्या में व्यक्ति की स्वतंत्रता को विशेष महत्व दिया, आप सभी को पता होगा। उनका मानना है कि सामंतवाद की तुलना में पूंजीवाद के अंतर्गत व्यक्ति को अत्यधिक स्वतंत्रता प्राप्त होती है और समाजवाद के अंतर्गत व्यक्ति को अधिकतम स्वतंत्रता प्राप्त होती है। लोकतांत्रिक समाजवादी समाज में लोकतांत्रिक प्रणाली, लोकतांत्रिक शासन प्रणाली होगी जो व्यक्ति को राजनीतिक स्वतंत्रता प्रदान करेगी। तो इसके साथ ही व्यक्ति के आधारभूत आर्थिक आवश्यकताओं की भी पूर्ति होगी, अतः वह आर्थिक स्वतंत्रता का भी उपभोग करेगा। समाज का संगठन समानता के सिद्धांत के आधार पर होगा। प्रगतिशील मानव मूल्यों की स्थापना होगी। लोकतांत्रिक समाजवादी आर्थिक नीति होगी। उसमें ये लास्की ने बताया कि मार्क्सवाद के इस मत से सहमत नहीं है। लास्की मार्क्सवाद के जो मत है उससे ये सहमत नहीं कि उत्पादन के सभी साधनों पर निजी स्वामित्व का पूर्ण अंत करके सामाजिक स्वामित्व की स्थापना की जानी चाहिए। वह एक विशिष्ट प्रकार की मिश्रित अर्थव्यवस्था के पक्ष में है और इस प्रकार की वह ऐसी अर्थव्यवस्था की स्थापना चाहते हैं जिसमें सार्वजनिक क्षेत्र जो पब्लिक सेक्टर है और तथा जो निजी क्षेत्र प्राइवेट सेक्टर है, दोनों की भागीदारी हो। इस बारे में उसके प्रमुख विचार जो हैं उनका भी उल्लेख करना आवश्यक है। जैसे मैं आपको बताऊँ कि बड़े एवं आधारभूत उद्योगों के बारे में नीति, लास्की ने अपने मत में बताया कि जो बैंक, बीमा, परिवहन, इस्पात, खान, विशाल भूसंपत्ति, आयात निर्यात इत्यादि के क्षेत्रों में निजी स्वामित्व की व्यवस्था को समाप्त किया जाना चाहिए और इन क्षेत्रों में सामाजिक स्वामित्व की स्थापना की जानी चाहिए, अर्थात संसद द्वारा इन उद्योगों का राष्ट्रीयकरण किया जाना चाहिए। लास्की का मत है कि राष्ट्रीयकरण की नीति के कारण इन उद्योगों में प्रतियोगिता के स्थान पर सहयोग की स्थापना होगी और इन उद्योगों से प्राप्त लाभ को समाज के कल्याण हेतु व्यय किया जा सकेगा। दूसरी बात, मध्य श्रेणी के उद्योगों के बारे में जो एक नीति बननी चाहिए कि मध्य श्रेणी के उद्योगों में निजी स्वामित्व की व्यवस्था को बनाए रखना उचित है, किंतु इन पर सामाजिक नियंत्रण लागू किया जाना चाहिए। तो लोकतांत्रिक सरकार द्वारा इन उद्योगों के संचालन की नीति तय की जानी चाहिए और इन उद्योगों को संपूर्ण समाज के प्रति उत्तरदायी बनाना चाहिए।
लघ, लघु उद्योगों के बारे में भी उनकी नीति थी कि जो होटल, रेस्तरा, हैंडलूम, ढलाई इत्यादि जो लघु उद्योग के क्षेत्र हैं, लास्की इसमें कहता है कि इन संपूर्ण क्षेत्र में परंपरागत निजी स्वामित्व की प्रणाली को लागू रखा जाना चाहिए। संसदीय पद्धति समाज की स्थापना संभव, एक उसकी ये भी विशेषता है कि लास्की ने बताया कि लास्की का जो चिंतन है वो उस चिंतन का लक्ष्य है कि लोकतांत्रिक समाजवाद की स्थापना, और उन्होंने बताया कि इसे शांतिपूर्ण साधन द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। अपने चिंतन के विकास के मध्यकाल में लास्की मार्क्सवाद से प्रभावित था और वह मानने लगा था कि पूंजीवादी व्यवस्था को समाजवादी व्यवस्था में बदलने के लिए हिंसात्मक क्रांति की आवश्यकता हो सकती है, किंतु अपने चिंतन के विकास के अंतिम काल में उसने अपने पूर्व विचारों को संशोधित कर दिया और ये स्वीकार किया कि संसदीय लोकतांत्रिक पद्धति वाले पूंजीवादी राज्य में हिंसक क्रांति के बिना भी समाजवाद की स्थापना संभव हो सकती है। तो उनका तर्क है या उनका मानना है कि वयस्क मताधिकार पर आधारित संसदीय लोकतंत्र की स्वाभाविक मांग बहुसंख्यक निर्धन व पीड़ित वर्ग के हितों की रक्षा होती है। अतः ऐसे लोकतांत्रिक समाज पर आर्थिक एवं सामाजिक लोकतांत्रिक दिशा में बढ़ने के लिए दबाव मौजूद रहता है। किंतु पूंजीपतियों पर आश्रित राजनीतिक दल राजनीतिक लोकतंत्र के इस विकास में बाधाएँ पैदा करते रहे हैं। यदि एक ऐसे संगठित समाजवादी दल का निर्माण किया जाए जो बहुसंख्यक निर्धन वर्ग के हितों की रक्षा के लिए प्रतिबद्ध हो, तो इस बहुसंख्यक मतदाता वर्ग का समर्थन भी उसे प्राप्त होगा और तब जनमत द्वारा समर्पित समाजवादी सरकार का गठन होगा। इस प्रकार मतपत्र की शक्ति द्वारा पूंजीवादी लोकतंत्र को समाजवादी लोकतंत्र में बदलना संभव होगा। ये बातें एक प्रकार से लास्की ने बताई। तो लास्की का जो निष्कर्ष है उसमें कहा जा सकता है कि लोकतांत्रिक समाजवाद की जो अवधारणा है या जो विचारधारा है वो लास्की के संपूर्ण राजनीतिक चिंतन का श्रेष्ठ अंश है। इसके द्वारा लास्की साधारण व्यक्ति की राजनीतिक स्वतंत्रता की रक्षा करते हैं और उसे आर्थिक सुरक्षा भी प्रदान करना चाहते हैं। तो वस्तुतः लोकतांत्रिक समाजवाद के द्वारा लास्की समाज में राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक ढांचे को एक तरीके से न्यायसंगत बनाना चाहते हैं। तो लोकतांत्रिक समाजवाद संसदीय पद्धति के माध्यम से एक ऐसी व्यवस्था की स्थापना चाहता है जो एक और व्यक्तिगत लाभ, आर्थिक शोषण, शक्ति के दुरुपयोग और आदि के पूंजीवादी दोषों से मुक्त हो और दूसरी ओर समाजवादी तानाशाही के दोषों से भी मुक्त हो। तो लास्की की लोकतांत्रिक समाजवाद की अवधारणा उदारवादी राजनीतिक दर्शन एवं समाजवादी आर्थिक दर्शन के बीच विवेकपूर्ण सामंजस्य स्थापित करती है। तो एक प्रकार से लोकतांत्रिक समाजवाद पर लास्की के जो विचार थे उनका हमने आपसे चर्चा की। ये लोकतांत्रिक समाजवाद का जो टॉपिक है ये यहीं एक प्रकार से ख़त्म होता है। और इसमें जो क्वेश्चन बनते हैं, इसमें जो असाइनमेंट के लिए आप कर सकते हैं, उसमें जैसा कि मैं आपको बताऊं कि लोकतांत्रिक समाजवाद से आप क्या समझते हैं और इनके प्रमुख सिद्धांतों एवं मान्यताओं का उल्लेख कीजिए। इस तरीके से एक क्वेश्चन बनता है जो आ सकता है। दूसरा, आप ये कर सकते हैं कि लोकतांत्रिक समाजवाद के प्रमुख सिद्धांतों का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए या लोकतांत्रिक समाजवाद के पक्ष में कुछ तर्क दीजिए, लोकतांत्रिक समाजवाद के विपक्ष में या उसके अवगुण बताइए। इस प्रकार के क्वेश्चन इस टॉपिक में आ सकते हैं। धन्यवाद।